बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel students media में। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं students media youtube channel. Bihar university Muzaffarpur उन्नीस से बाईस की तमाम छात्र छात्राएं जो kanya utthan yojana प्रोत्साहन राशि के लिए कॉलेज में डॉक्यूमेंट जमा कर रहे हैं। देखिए, कुछ कॉलेज का नोटिस मेरे पास पहुंचा है, जो कॉलेज जो है कि मैट्रिक का मार्कशीट भी मांग रही है कि हमको मैट्रिक का मार्कशीट भी चाहिए, आवासीय सर्टिफिकेट का जिरोक्स भी चाहिए kanya utthan yojana में जो जमा करना है उसके साथ। हालांकि यूनिवर्सिटी ने नहीं बताई थी कि आवासीय आपको जमा करना है, चाहे मैट्रिक का मार्कशीट जमा करना है। कुछ कॉलेज मांग रही कि मैट्रिक का चाहिए, कुछ नहीं मांग रही। कुछ कॉलेज का नोटिस मेरे पास पहुंचा है तो हम उसको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। यदि आप आ, कहते हैं कि ठीक है कॉलेज वाला नोटिस पर वीडियो बना दीजिए, तब उसके बाद से ये आप देख पा रहे हैं कि स्नातक उत्तीर्ण छात्राओं का रिजल्ट अपलोड करने इस माह खुलेगा Portal. उसके बाद से आप देख पा रहे हैं इकतीस मई 2023 के बाद यानी जून से सितंबर तक विभिन्न विश्वविद्यालयों से स्नातक उत्तीर्ण छात्राओं का रिजल्ट अपलोड करने के लिए इस माह के अंत तक Portal खुलेगा। इसके बाद इन छात्राओं से पचास पचास हजार रुपये आप देख पा रहे हैं, पचास पचास हजार रुपये की दर से प्रोत्साहन राशि का आवेदन लेने के लिए Portal खोला जाएगा। इसके पहले इकतीस मार्च 2021 के बाद स्नातक उत्तीर्ण छात्राओं को आप देख पा रहे हैं पचास हजार की दर से प्रोत्साहन राशि के लिए ऑनलाइन आवेदन तीस सितंबर तक लिया गया था। उसके बाद से बिहार यूनिवर्सिटी के उन्नीस से बाईस के छात्राओं ने मेरे पास ये बहुत जो है कि भेजी है कि सर इसमें मेरा होगा कि नहीं होगा, या इसमें जो डेट दिया गया आप देख पा रहे हैं इकतीस मई 2023 के बाद यानी जून से सितंबर तक। और बिहार यूनिवर्सिटी का जो रिजल्ट है वह कब आया था, वह 20 मई को आया था। तो ये तो 20 मई के बाद का कहा जा रहा है, तो क्या मेरा मिलेगा कि नहीं मिलेगा। उन्नीस से बाईस के कई छात्राओं के ये सवाल थे और ये फोटो मेरे पास भेजे जा रहे हैं। ये दैनिक भास्कर न्यूज देखिए पटना में छापा गया है, पटना में। तो ये पटना यूनिवर्सिटी को ध्यान में रखते हुए कहीं ना कहीं इस आर्टिकल को छापा गया होगा, क्योंकि पटना यूनिवर्सिटी में तमाम छात्र है उन्नीस से बाईस का उसमें रिजल्ट बहुत पहले आ गया था और जो 30 सितंबर तक जो आवेदन करने का जो तिथि था उसी में उन लोगों ने भी आवेदन कर लिया। लेकिन आपका आवेदन बिहार यूनिवर्सिटी में इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि आपका रिजल्ट लेट से आया था और लेट से आने के कारण आप लोग आवेदन नहीं कर पाए। तो ये जो दिया हुआ है कि इकतीस मई 2023 के बाद यानी जून से सितंबर तक जिनका रिजल्ट आया है विभिन्न विश्वविद्यालयों में, आ, उनके लिए Portal इस माह के अंत तक खुलेगा। तो इसका मतलब पता है क्या है? इसका मतलब यह है कि स्नातक का रिजल्ट बिहार के अलग-अलग विश्वविद्यालयों में पार्ट थ्री का इकतीस मई तेईस के बाद आया है। तो इकतीस मई तेईस के बाद बिहार के अलग-अलग विश्वविद्यालय में ज्यादा से ज्यादा आया तो बीस से तेईस के पार्ट थ्री का पटना यूनिवर्सिटी में हो सकता है। उसके बाद से आपको यहाँ आपके मिथिला यूनिवर्सिटी में, बाकी लगभग यूनिवर्सिटी में अभी बीस से तेईस के पार्ट थ्री का एग्जाम यदि हुआ भी है तो रिजल्ट अभी नहीं आया है। तो पटना यूनिवर्सिटी और मिथिला यूनिवर्सिटी जो है कि इसमें अपडेट करेगी। उसके बाद से यदि हम बात करें बिहार विश्वविद्यालय के लिए, तो बिहार विश्वविद्यालय की तमाम छात्राएं, ये जो ऊपर वाला जो बात है, ये ऊपर वाला स्नातक का रिजल्ट अपलोड करने की बात है, ना कि आवेदन की तिथि के बारे में। यदि हम सीधा सीधा इस पूरे जो है कि तीन चार लाइन का निचोड़ निकाले तो इसमें यही कहा जा रहा है कि इस महीने में तमाम विश्वविद्यालयों को कहा गया है कि kanya utthan yojana के वेबसाइट पर रिजल्ट अपलोड कर दीजिए, अपडेट कर दीजिए। तो ऊपर अपडेट वाला है, उसके बाद कहा जा रहा है कि जब अपडेट हो जाएगा तब आवेदन के लिए आप देख पा रहे हैं, देखिए माह के अंत तक Portal खुलेगा। देखिए ये Portal खुलेगा, ये क्या है, ये रिजल्ट अपडेट करना है। और रिजल्ट अपडेट करने का मतलब ये है कि जो अभी बिहार विश्वविद्यालय जो आपके जो डॉक्यूमेंट मांग रही है, पार्ट थ्री का मार्कशीट हो या आपका रजिस्ट्रेशन स्लिप हो या आधार कार्ड हो, ये जो डॉक्यूमेंट मांग रही है ना, ये यूनिवर्सिटी मांग रही है इसलिए ताकि यूनिवर्सिटी को इस माह के लास्ट तक आपका रिजल्ट जो है कि kanya utthan yojana के वेबसाइट पर तमाम डिटेल्स के साथ अपलोड कर देने हैं। ठीक, जब इस महीने के लास्ट तक अपलोड हो जाएगा तब आप लोगों के लिए आवेदन करने के लिए Portal खोला जाएगा। तो आवेदन करने के लिए Portal जो खोला जाएगा वो कब से होगा, उसके लिए आपको देखना होगा शिक्षा विभाग का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आया था, इसमें आप देख पा रहे हैं। अभी जो ऑनलाइन आवेदन हुआ है 30 सितंबर तक, तो देख पा रहे हैं कब से कब तक का था, तो 1 अप्रैल 2021 से लेकर के 31 मार्च 2023 के बीच में था। अब जो डेट आएगा, आप लोगों का रिजल्ट अपलोड हो जाएगा, उसके बाद जो डेट आएगा वो आएगा 1 अप्रैल 2023 से लेकर के 30 सितंबर तक आएगा। ठीक, तो kanya utthan yojana के लिए तमाम छात्राएं बिहार विश्वविद्यालय के लिए आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। ये जो आर्टिकल दिया गया है ये ऑनलाइन आवेदन करने के लिए नहीं है, ये हम कहें एक तौर पर तो ये सब यूनिवर्सिटी के लिए है, यूनिवर्सिटी के लिए है कि तमाम यूनिवर्सिटीज kanya utthan yojana के वेबसाइट पर आप लोगों का रिजल्ट अपडेट करेगी। इसलिए ना बिहार विश्वविद्यालय मांग रही है आप लोगों का डॉक्यूमेंट 14 तारीख तक, ताकि आपका भी इस महीने अपलोड हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा kanya utthan yojana के वेबसाइट पर आपका। बस आप लोग रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर डालिएगा kanya utthan yojana वाले वेबसाइट पर, जब ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा तब बस आपका सारा डिटेल्स आ जाएगा, सारा नाम, आपके फादर का नाम, आपका मार्कशीट नंबर, बहुत सारी जो है कि जानकारी वहां पर आ जाएगी। बस बैंक डिटेल्स के बारे में आपको फिलअप करना होगा, ज्यादा कुछ फिलअप नहीं करना होगा। तो ये जो है कि यह यूनिवर्सिटी के लिए था, जो कि यूनिवर्सिटी से, जो कि यूनिवर्सिटी काम कर रही है, आप लोगों से डॉक्यूमेंट मांग रही है। उसके बाद से आवेदन करने की तिथि आएगी तो वो आवेदन करने की तिथि शुरू होगी 1 अप्रैल 2023 से लेकर के 30 सितंबर तक के बीच के रिजल्ट का, तो उसमें आप लोग भी आ जाएंगे। तो फिलहाल आप बिहार विश्वविद्यालय की छात्राएं हैं और आपकी कॉलेज लिस्ट में आपका नाम है, तो 14 तक डॉक्यूमेंट जमा कर दीजिए ताकि इसी महीने आपका रिजल्ट भी अपडेट हो जाएगा वेबसाइट पर, जैसा कि ये रिपोर्ट किया गया है। ठीक, बाकी आप लोग चैनल से अपडेट रहे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो देखने के लिए।